नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Medical Guru चैनल पर। आज हम Grilinctus LS Syrup के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। Grilinctus LS Syrup का मुख्य उपयोग कफ की समस्या दूर करने के लिए किया जाता है। आइए इस सिरप के बारे में अधिक विस्तार से जानते हैं। यह सिरप कैसे काम करता है, कहाँ इस्तेमाल होता है, इस सिरप के क्या बेनिफिट्स है, क्या साइड इफेक्ट्स है, इस सिरप से जुड़े सभी सवालों के जवाब आपको इस video में मिल जाएंगे, तो video को आखिर तक जरूर देखें। फ्रैंको इंडिया फार्मास्यूटिकल्स कंपनी का सौ एम एल का यह सिरप आपको एक सौ इक्कीस रुपये में डॉक्टर के पर्चे पर किसी भी मेडिकल स्टोर्स पे आसानी से मिल जाएगा। बात करते हैं इस सिरप में मौजूद कंटेंट के बारे में। Grilinctus LS Syrup में एम्ब्रोक्सोल तीस एम जी, लिवोसल्बुटामॉल एक एम जी और Guaifenesin पचास एम जी पर फाइव एम एल यह कंटेंट समाविष्ट है। इसमें मौजूद एम्ब्रोक्सोल यह एक म्यूकोलाइटिक है जो बलगम को पतला और ढीला करता है, जिससे खांसी से बाहर निकलना आसान हो जाता है। और लिवोसल्बुटामॉल यह एक ब्रोंकोडायलेटर है, यह वायु मार्ग की मांसपेशियों को आराम देकर और वायु मार्गों को विस्तारित करके काम करता है। और Guaifenesin यह एक्सपेक्टोरेंट है जो बलगम की चिपचिपाहट को कम करते हैं और वायु मार्ग से इसे हटाने में मदद करती है। बात करते हैं इस सिरप के यूजेस की। डॉक्टर इसे किन किन समस्या में इस्तेमाल करते हैं। इसका उपयोग दमा, ब्रोंकाइटिस, सीओपीडी, बच्चों में अस्थमा होना, वात फिस्ती, खांसी, सर्दी जुकाम और ऊपरी श्वसन तंत्र संक्रमण, इन सभी समस्याओं में डॉक्टर इस सिरप का इस्तेमाल करते हैं। बात करते हैं इस सिरप से होने वाले साइड इफेक्ट की। इस सिरप से आपको मिचली आना, उल्टी, डायरिया, पेट खराब होना, पेट में दर्द होना, एलर्जिक रिएक्शन, चक्कर आना, सिर दर्द, रैश, हाइव्स, झटके लगना, दिल की धड़कन बढ़ जाना, मांसपेशियों में क्रैम्प आना और हृदय गति बढ़ जाना, यह साइड इफेक्ट हो सकती है। बात करते हैं यह सिरप इस्तेमाल करने से पहले हमें क्या क्या सावधानियां लेनी चाहिए। यदि आपको इस सिरप में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है या फिर कोई साइड इफेक्ट्स महसूस होते हैं तो इस सिरप का इस्तेमाल ना करें। यदि आप कोई और मेडिसिन ले रहे हो तो उसके बारे में डॉक्टर को जरूर इन्फॉर्म करिए ताकि आपको ओवरडोज या फिर ड्रग इंटरेक्शन ना हो। यदि इस सिरप का इस्तेमाल गर्भवती महिला या फिर स्तनपान करने वाली महिला को करना हो तो गायनेकोलॉजिस्ट की सलाह जरूर ले, उसके बाद इस सिरप का इस्तेमाल करें। यदि आपको लीवर या फिर किडनी जुड़ी कोई भी समस्या हो तो इस सिरप का इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह के अनुसार करें। यह सिरप इस्तेमाल करने से पहले इसे अच्छे से हिलाएं, उसके बाद इस सिरप का इस्तेमाल करें। यह सिरप इस्तेमाल करने से पहले या फिर बाद में अल्कोहल का प्रयोग ना करें और यह सिरप इस्तेमाल करने के बाद ड्राइविंग ना करें। बात करते हैं इस सिरप के dose के बारे में। आप अपनी समस्या और एज बताकर इस सिरप का dose आप अपने डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट से पूछ लें। याद रखें दोस्तों, हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है, इसलिए रोगी की स्थिति, रोगी की आयु और अन्य कारणों के आधार पर इस सिरप का dose अलग हो सकता है, इसलिए इस सिरप का इस्तेमाल डॉक्टर के सलाह के अनुसार करें। अडल्ट व्यक्ति पाँच एम एल सिरप दिन में दो बार सुबह और शाम को ले सकते हैं और इस सिरप को खाना खाने के साथ या फिर भूखे पेट भी ले सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको यह video पसंद आया हो तो video को लाइक करिए और Medical Guru चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको आगे आने वाले video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यह video देखने के लिए धन्यवाद।